Hello student, welcome to art studying education. तो आज के इस वीडियो क्लास में हम देखेंगे class 10th social science bhugol चैप्टर 4 का VVI objective question देखेंगे, जो कि आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। और आज का जो आपका चैप्टर 4 है वो है परिवहन, संचार एवं व्यापार। ठीक है, तो चलिए हम देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारत में वर्तमान रेल मंडलों की संख्या कितनी है? भारत में वर्तमान रेल मंडलों की संख्या कितनी है? ऑप्शन ए है 8, बी है 18, सी है 12, डी है 14। तो आप लोग जल्दी से बता दीजिए इसका राइट आंसर। और आप लोग 2 से 3 सेकंड ले सकते हैं, 2-3 सेकंड के लिए वीडियो पॉज करें, फिर आप आंसर सोचिए, उसके बाद आप अपने आप को चेक कीजिए ताकि आपको पता चल सके कि आपको चैप्टर 4 में से कितनी objective question और या कितना तैयारी हुआ हुआ है। ठीक है, कितना आपने तैयारी किया है। ठीक है, तो चलिए हम देख लेते हैं फर्स्ट का राइट आंसर। तो फर्स्ट का राइट आंसर आप लोगों का हो जाएगा बी। ठीक है, फर्स्ट का राइट आंसर आप लोगों का बी हो जाएगा 18। ठीक है, चलिए हम चलते हैं सेकंड क्वेश्चन पे। निम्नलिखित में कौन सा महासागर भारत का सबसे लंबा महामार्ग है? ऑप्शन ए है N H, N H one, B है एन एच सिक्स, सी है एन एच सेवन, डी है एन एच एट। तो जल्दी से आप लोग सेकंड का राइट आंसर बता दीजिए। निम्नलिखित में कौन सा महामार्ग भारत का सबसे लंबा महामार्ग है? ठीक है, चलिए हम देख लेते हैं सेकंड का राइट आंसर। तो सेकंड का राइट आंसर आप लोगों का बी हो जाएगा एन एच सिक्स। ठीक है, चलिए चलते हैं थर्ड क्वेश्चन में। भारत का कौन सा शहर grand trunk road N H one, N H one और एन एच टू पर स्थित नहीं है? ऑप्शन ए है इलाहाबाद, बी है लखनऊ, सी है आगरा, डी है कानपुर। अब जल्दी से आप 3 का राइट आंसर बता सकते हैं। I hope कि आप लोग 3 के राइट आंसर सोच लिए होंगे। चलिए हम देख लेते हैं 3 का राइट आंसर। तो 3 का राइट आंसर आप लोगों का यहाँ पे स्टूडेंट देखिए, सेकंड का राइट आंसर आप लोगों का सी हो जाएगा एन एच सेवन। ठीक है, सेकंड का राइट आंसर आप लोगों का सी हो जाएगा। चलिए हम 3 का राइट आंसर देखते हैं। तो 3 का राइट आंसर आप लोगों का बी हो जाएगा लखनऊ। ठीक है, भारत में कौन सा शहर grand trunk road N H one और एन एच टू पर स्थित नहीं है? ठीक है, 3 का राइट आंसर आप लोगों का बी हो जाएगा लखनऊ। चलिए चलते हैं 4 क्वेश्चन पे। भारत में सबसे पहले रेलगाड़ी किन स्टेशनों के बीच चली थी? ऑप्शन ए है मुंबई से पुणे, बी है पुणे से अहमदाबाद, सी है मुंबई से थाने, डी है हावड़ा से खड़गपुर। जल्दी से आप लोग 4 का राइट आंसर सोच सकते हैं। तो चलिए आई होप कि आप लोग सोच लिए होंगे। तो 4 का राइट आंसर आप लोगों का सी हो जाएगा मुंबई से थाने। 4 का राइट आंसर आप लोगों का सी हो जाएगा मुंबई से थाने। चलिए हम चलते हैं 5 क्वेश्चन पे।
तो फाइव का क्वेश्चन है आप लोगों का, राष्ट्रीय जल मार्ग संख्या जीरो वन किस नदी और किन स्थानों के बीच है? ऑप्शन ए है ब्रह्मपुत्र सदिया गहबरी, बी है गंगा इलाहाबाद हल्दिया, सी है पश्चिम तट नहर कोटा परमपुर कोलम, डी है नर्मदा जबलपुर भरूच। तो फाइव का राइट आंसर आप लोग सोच सकते हैं। चलिए हम देख लेते हैं फाइव का राइट आंसर आप लोगों का बी हो जाएगा, पश्चिम तट सॉरी गंगा इलाहाबाद हल्दिया। ठीक है, तो फाइव का राइट आंसर आप लोगों का बी हो जाएगा। चलिए चलते हैं सिक्स क्वेश्चन पे। निम्न में से निम्न में से कौन से देश दो दूरस्थ स्थान पूर्वी पश्चिम गलियारे में जुड़े हैं? ऑप्शन ए है मुंबई तथा नागपुर, सी है नागपुर तथा सिलीगुड़ सिलीगुड़ी, सी है मुंबई और कोलकाता, डी है सिलचर तथा पोरबंदर। तो जल्दी से आप लोग सिक्स का राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं। ठीक है, तो सिक्स का राइट आंसर हम चलिए देख लेते हैं इसका राइट आंसर। तो सिक्स का राइट आंसर आप लोगों का डी हो जाएगा, सिल्वर तथा पोरबंदर। तो सिक्स का राइट आंसर आप लोगों का डी हो जाएगा, सिल्वर तथा पोरबंदर। चलिए चलते हैं सेवन क्वेश्चन पे। निम्न में से कौन सा खंड दो या अधिक देशों के व्यापार को दर्शाता है? ऑप्शन ए है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, बी है स्थानीय व्यापार, सी है आंतरिक व्यापार, डी है बाहरी व्यापार। जल्दी से आप लोग सेवन का राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं। चलिए हम देखते हैं सेवन का राइट आंसर। तो सेवन का राइट आंसर आप लोगों का ए हो जाएगा, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार। सेवन का राइट आंसर आप लोगों का ए हो जाएगा, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार। चलिए चलते हैं एट क्वेश्चन पे। स्वतंत्रता प्राप्ति के समय देश में सड़कों की कुल लंबाई कितनी थी? ऑप्शन ए है 2.42 लाख किलोमीटर, बी है 1.46 लाख किलोमीटर, सी है 3.88 लाख किलोमीटर, डी है 5.78 लाख किलोमीटर। ठीक है, जल्दी से आप लोग एट का राइट आंसर आप लोग कमेंट कर सकते हैं। तो एट का राइट आंसर आप लोगों का सी हो जाएगा, 3.88 लाख किलोमीटर। ठीक है, चलिए चलते हैं नाइन क्वेश्चन पे। पक्की सड़कों की लंबाई की दृष्टि से प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य है? ऑप्शन ए है बिहार, बी है महाराष्ट्र, सी है तमिलनाडु, डी है केरल। तो नाइन का राइट आंसर आप लोग कमेंट कर सकते हैं। तो नाइन का राइट आंसर आप लोगों का बी हो जाएगा, तो महाराष्ट्र। नाइन का राइट आंसर आप लोगों का बी हो जाएगा, महाराष्ट्र। ठीक है, चलिए चलते हैं टेन क्वेश्चन पे। निम्नलिखित में कौन सड़क कौन सड़कों का एक वर्ग नहीं है? ऑप्शन ए है पूरब पश्चिम गलियारा, बी है एक्सप्रेसवे, सी है स्वर्णिम चतुर्भुज राजमार्ग, डी है सीमांत सड़कें। तो जल्दी से आप लोग टेन का राइट आंसर बता सकते हैं। तो I hope कि आप लोग सोच लिए होंगे। तो टेन का राइट आंसर आप लोगों का डी हो जाएगा सीमांत सड़कें, ठीक है। डी का राइट आंसर आप लोग, सॉरी टेन का राइट आंसर आप लोगों का डी हो जाएगा सीमांत सड़कें। चलिए चलते हैं ग्यारह क्वेश्चन पे, ठीक है। आपका अलेवन का क्वेश्चन क्या है, भारत के किन शहरों में मेट्रो रेल सेवा उपलब्ध है? ऑप्शन ए है कोलकाता एवं दिल्ली, बी है दिल्ली एवं मुंबई, सी है कोलकाता एवं चेन्नई, डी है दिल्ली एवं बेंगलुरु। तो जल्दी से आप लोग अलेवन का राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं। तो भारत के किन शहरों में मेट्रो रेल सेवा उपलब्ध है? तो अलेवन का राइट आंसर आप लोगों का ए हो जाएगा कोलकाता एवं दिल्ली, ठीक है। चलिए चलते हैं ट्वेल्व क्वेश्चन पे। किस वर्ष इंडियन एयरलाइंस को इंडियन नाम दिया गया? ऑप्शन ए है 2006, बी है 2003, सी है 2008, डी है 2005, ठीक है। तो ट्वेल्व का राइट आंसर आप लोग कमेंट कर सकते हैं। तो ट्वेल्व का राइट आंसर आप लोगों का डी हो जाएगा, ठीक है। ट्वेल्व का राइट आंसर आप लोगों का डी हो जाएगा उन्नीस सौ नवासी, ठीक है। सॉरी डी आपका ट्वेल्व का राइट आंसर आप लोगों का डी हो जाएगा 2005, ठीक है। चलिए चलते हैं थर्टीन क्वेश्चन पे। भारतीय अंतर अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण का गठन किस वर्ष किया गया था? ऑप्शन ए है उन्नीस सौ छियासी, बी है उन्नीस सौ अट्ठासी, सी है उन्नीस सौ पचासी, डी है उन्नीस सौ नवासी। तो जल्दी से आप लोग थर्टीन का राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं। आई होप कि आप लोग थर्टीन का राइट आंसर सोच लिए होंगे। तो चलिए हम देखते हैं थर्टीन का राइट आंसर। तो थर्टीन का राइट आंसर आप लोगों का ए हो जाएगा उन्नीस सौ छियासी, ठीक है। चलिए चलते हैं फोर्टीन क्वेश्चन पे। इंदौर पतन किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन ए है गुजरात, बी है गोवा, सी है तमिलनाडु, डी है कर्नाटक। तो जल्दी से आप लोग फोर्टीन का राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं। तो फोर्टीन का राइट आंसर आप लोगों का सी हो जाएगा तमिलनाडु, ठीक है। फोर्टीन का राइट आंसर आप लोगों का सी हो जाएगा तमिलनाडु। चलिए चलते हैं फिफ्टीन क्वेश्चन पे। भारत को कुल कितने डाक क्षेत्रों में बांटा गया? ऑप्शन ए है सेवन, बी है फाइव, सी है सिक्स, डी है एट। तो जल्दी से आप लोग फिफ्टीन का राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। जल्दी से आप लोग फिफ्टीन का राइट आंसर कमेंट कर दीजिए। तो फिफ्टीन का राइट आंसर आप लोगों का डी हो जाएगा आठ, ठीक है। चलिए चलते हैं सिक्सटीन क्वेश्चन पे। नागपुर सड़क योजना के अंतर्गत सड़कों को कितने भागों में बांटा गया है? ऑप्शन ए है चार, बी है छः, सी है दो, डी है पाँच। तो जल्दी से आप लोग सिक्सटीन का राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं। तो सिक्सटीन का राइट आंसर आप लोगों का ए हो जाएगा चार, ठीक है। चलिए चलते हैं सेवनटीन क्वेश्चन पे। परिवहन के साधनों में सबसे सस्ता परिवहन का साधन है? ऑप्शन ए है सड़क, बी है जल, सी है रेत, डी है वायु। जल्दी से आप लोग सेवनटीन का राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं। तो आई होप कि आप लोग सेवनटीन का राइट आंसर सोच लिए होंगे। तो चलिए हम देखते हैं सेवनटीन का राइट आंसर। तो सेवनटीन का राइट आंसर आप लोगों का ए हो जाएगा सड़क, ठीक है। चलिए चलते हैं एटीन क्वेश्चन पे। भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह है? ऑप्शन ए है मुंबई, बी है चेन्नई, सी है कोलकाता, डी है कांडला। तो जल्दी से आप लोग एटीन का राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं। तो एटीन का राइट आंसर आप लोगों का ए हो जाएगा मुंबई, ठीक है।
चलिए चलते हैं 19 क्वेश्चन पे। स्वर्णिम चतुर्भुज संबंधित है। ऑप्शन ए है रेलवे से, बी है सड़क मार्ग से, डी है जल मार्ग से, सॉरी सी है जल मार्ग से, डी है वायु मार्ग से। जल्दी से आप लोग 19 का राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं। तो 19 का राइट आंसर आप लोगों का बी हो जाएगा, सड़क मार्ग से। ठीक है, चलिए चलते हैं 20 क्वेश्चन पे। मेट्रो रेल सेवा उपलब्ध है। ऑप्शन ए है धनबाद में, बी है दिल्ली में, सी है रायपुर में, डी है गुवाहाटी में। तो जल्दी से आप लोग 20 का राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं। तो I hope आप लोग सोच लिए होंगे 20 का राइट आंसर। तो चलिए हम देखते हैं 20 का राइट आंसर। तो 20 का राइट आंसर आप लोगों का बी हो जाएगा, दिल्ली में। ठीक है, चलिए चलते हैं 21 क्वेश्चन पे। डेक्कन ओडिसी रेलगाड़ी किस राज्य में चलती है? ऑप्शन ए है राजस्थान, बी है कर्नाटक, सी है महाराष्ट्र, डी है तमिलनाडु। तो जल्दी से आप लोग 21 का राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं। तो 21 का राइट आंसर आप लोगों का सी हो जाएगा। ठीक है, महाराष्ट्र। ठीक है, चलिए चलते हैं 22 क्वेश्चन पे। भारत में भारत का सबसे बड़ा रेलवे क्षेत्र कौन है? ऑप्शन है पूर्व रेलवे क्षेत्र, बी है पश्चिम रेलवे क्षेत्र, सी है दक्षिण रेलवे क्षेत्र, डी है उत्तर रेलवे क्षेत्र। जल्दी से आप लोग 22 का राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं। तो 22 का राइट आंसर आप लोगों का डी हो जाएगा, उत्तर रेलवे क्षेत्र। ठीक है, चलिए चलते हैं 23 क्वेश्चन पे। निम्नांकित में कौन संचार सेवाओं का अंग है? ऑप्शन ए है समाचार पत्र, बी समाचार पत्र, बी है टेलीफोन, सी है टेलीविजन, डी है इनमें से सभी। तो जल्दी से आप लोग 23 का राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं। तो 23 का राइट आंसर आप लोगों का डी हो जाएगा, इनमें सभी, समाचार पत्र, टेलीफोन, टेलीविजन। ठीक है, तो 23 का राइट आंसर आप लोगों का डी हो जाएगा। चलिए चलते हैं 24 क्वेश्चन में। भारतीय डाक विभाग की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन ए है 1834, बी है अठारह सौ चौवन, सी है अठारह सौ नब्बे, डी है 1920। तो जल्दी से आप लोग 24 का राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं। तो 24 का राइट आंसर आप लोगों का बी हो जाएगा, अठारह सौ चौवन। ठीक है, चलिए चलते हैं 25 क्वेश्चन पे। भारत का सबसे छोटा रेलवे क्षेत्र कौन है? ऑप्शन ए है उत्तर रेलवे, बी है पूर्व रेलवे, सी है मध्यम रेलवे, डी है उत्तर पूर्वी रेलवे। तो 25 का राइट आंसर आप लोग कमेंट कर सकते हैं। तो 25 का राइट आंसर आप लोगों का डी हो जाएगा, उत्तर पूर्वी रेलवे। ठीक है, चलिए चलते हैं 26 क्वेश्चन पे। वायु परिवहन की राष्ट्रीयकरण कब किया गया? ऑप्शन ए है 1933 ईस्वी, बी है उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी, डी है सी है 1950 ईस्वी, डी है उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी। तो जल्दी से आप लोग 26 का राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं। तो 26 का राइट आंसर आप लोगों का डी हो जाएगा, उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी। ठीक है, चलिए चलते हैं ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन पे। विश्व का प्राचीनतम परिवहन साधन क्या है? ऑप्शन ए है जल परिवहन, बी है रेल परिवहन, सी है हवाई परिवहन, डी है इनमें से कोई नहीं। तो जल्दी से आप लोग ट्वेंटी सेवन का राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं। ट्वेंटी सेवन का राइट आंसर आप लोगों का ए हो जाएगा जल परिवहन, ठीक है। चलिए चलते हैं ट्वेंटी एट के क्वेश्चन पे। उत्तर रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? ऑप्शन ए है कोलकाता, बी है गोरखपुर, सी है हाजीपुर, डी है नई दिल्ली। तो ट्वेंटी एट का राइट आंसर आप लोग कमेंट कर सकते हैं। तो ट्वेंटी एट का राइट आंसर आप लोगों का डी हो जाएगा नई दिल्ली, ठीक है। चलिए चलते हैं ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन पे। निम्न में से कौन राज्य रेल मार्ग से नहीं जुड़ा है? ऑप्शन ए है असम, बी है नागालैंड, सॉरी सी है मणिपुर, डी है मेघालय। तो जल्दी से आप लोग ट्वेंटी नाइन का राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं। आई होप कि आप लोग सोच लिए होंगे। चलिए हम स्टार्ट करते हैं, ट्वेंटी नाइन का राइट आंसर देखते हैं। ट्वेंटी नाइन का राइट आंसर आप लोगों का डी हो जाएगा मेघालय, ठीक है। आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगे। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि जो भी मैं न्यू वीडियो डालूं सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे, ठीक है, ताकि हमें भी मोटिवेशन मिल सके, ठीक है। आप लाइक ज़रूर कर दीजिएगा अगर आपको ये अच्छा लगे, क्योंकि आपके एग्जाम की दृष्टि से जितने भी सारे क्वेश्चन आपके चैप्टर फोर से बनते थे भूगोल में, वो सारे भी भी objective question हमने बता दिए हैं। तो आई होप कि आप लोग याद कर लेंगे। अगर आपको याद ना भी हो तो आप वीडियो को दो तीन बार देख लीजिए, आपको याद हो जाएगा, ठीक है। और लाइक ज़रूर कर दीजिएगा ताकि हमें मोटिवेशन मिले और हम अच्छे अच्छे वीडियो आपके लिए लाते रहें, ठीक है। Thanks for watching this video.